कहते हैं Ramdhari Singh Dinkar जी की यह कविता अगर कोई मृत्यु के अंतिम क्षणों में भी सुन ले तो वह ताल ठोक के खड़ा हो जाए। सही मायनों में सुरवीरों के लक्षण क्या होते हैं, सही मायनों में सुरवीर क्या करते हैं, इस कविता से हमें भली भांति पता लगता है। अगर एक विपत्ति किसी सुरवीर पर आई है और वही विपत्ति किसी कायर पर आई है, तो सुरवीर विपत्ति से कैसे लड़ता है और कायर विपत्ति से कैसे लड़ता है, इस कविता से हमें इन दोनों के लक्षण पता लगते हैं। तो देर न करते हुए चलिए मैं आपको सुनाता हूँ जोश से ओतप्रोत यह कविता। सच है विपत्ति जब आती है, कायर को ही दहलाती है। सूरमा नहीं विचलित होते, क्षण एक नहीं धीरज खोते। विघ्नों को गले लगाते हैं, कांटों में राह बनाते हैं। मुंह से न कभी उप कहते हैं, संकट का चरण न गहते हैं। जो आ पड़ता है सब सहते हैं, उद्योग निरत नित रहते हैं। शूलों का मूल नसाते हैं, बढ़ खुद विपत्ति पर छाते हैं। है कौन विघ्न ऐसा जग में, टिक सके आदमी के मग में। खम ठोक ठेलता है जब नर, पर्वत के जाते पांव उखड़। मानव जब जोर लगाता है, पत्थर पानी बन जाता है। गुण बड़े एक से एक प्रखर, है छिपे मानव के भीतर। मेहंदी में जैसे लाली हो, वर्तिका बीच उजियाली हो। बत्ती जो नहीं जलाता है, रोशनी नहीं वह पाता है।